आज हम बनाने जा रहे हैं बिहारी स्टाइल में सत्तू की लिट्टी। इसके लिए हमने प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च, धनिया पत्ता को बहुत ही महीन महीन चॉप कर लिया है। तो सत्तू में हम इन सभी चीज़ों को ऐड कर देंगे, साथ में अजवाइन देंगे, एक चम्मच सरसों का तेल और नमक दे देंगे जितना स्वाद के अनुसार लगेगा, और सबको अच्छे से मिला देंगे। और साथ में इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे और सभी जो भी मिश्रण है इन्हें अच्छे से मिला देंगे ताकि ये पूरे सत्तू में मिल जाए। इधर हमने आटा भी लगा करके तैयार कर लिया है, जिसमें मोयन हमने घी अजवाइन का डाला है और नमक का डाला है। अब आटे को गोल गोल पूड़ियाँ बनाइए, उसमें एक से डेढ़ चम्मच सत्तू को डाल के अच्छे से बाइंड कर दीजिए ताकि सत्तू बाहर ना निकले और मोटा सा हल्का सा पूड़ी बना करके आप रख लीजिए। और इसे उबलते हुए पानी में एक पतीले में आप इन सभी पूड़ियों को धीरे धीरे करके डाल दीजिए, ताकि क्या होगा कि ये पूड़ियाँ पहले स्टीम में पक जाएंगी और ये जब पक जाएंगी तो खुद ब खुद ही ऊपर तैरना स्टार्ट हो जाती हैं। तब आप इन पूड़ियों को धीरे से हल्के हाथों से निकाल लें, इसे दबाएं नहीं वरना कट सकती हैं पूड़ियाँ और फ्राई करने में दिक्कत होगा। अब आपने सरसों तेल में, मैं यहाँ से पूड़ियों को तल रही हूँ, तो सरसों तेल को जब गर्म हो जाए तो आंच को सिम कर दीजिए और उस पर पलट पलट कर पूड़ियों को पकाइए, जिससे कि पूड़ियाँ क्या होगी कि बिल्कुल फूली फूली सी पूड़ियाँ बनके आपकी रेडी हो जाएगी। और जब वो पूरा अच्छे से लाल लाल सिक जाए तो उसे बाहर निकाल लें और इसी तरह से आप पूड़ियों के सभी बैचों को तल लें। पलटना मत भूलें, इसे कम से कम पाँच से छः बार पलटें जिससे कि पूड़ियाँ अच्छी तरह से फूल जाएं। और यहाँ लीजिए हमारी बिल्कुल खस्ता कचौरियाँ जो हैं सत्तू की, वह बनकर तैयार है। इसे बिहार में लिट्टी कहा जाता है। इसे आप टमाटर की चटनी के साथ ले सकते हैं।